तैयार हो जाइए बाजार के भरपूर एक्शन के लिए। आज है वायदा कारोबार की हफ्ते की एक्सपायरी और संकेत काफी बेहतर, मजबूत शुरुआत के आसार हैं एसजीएक्स nifty से। देखते हैं कहां होगी शुरुआत और उसके बाद क्या रहेगी रेंज, कहां होगी एक्सपायरी और एक्सपायरी के दिन कहां होंगे आपके लिए trading और इन्वेस्टमेंट करने के मौके। यह है आज का खास फोकस। आप सबका स्वागत है Share Bazaar live में। नमस्कार, मैं हूं Anil Singhvi, आज दिल्ली स्टूडियो से।
और मैं हूं मुंबई स्टूडियो से दीपांशु भंडारी। अनिल जी आज स्टूडियो में तो मुझे कंपनी नहीं दे रहे हैं, बट डेफिनेटली दिल्ली स्टूडियो से जुड़ रहे हैं और काफी सारी बातें करनी है अनिल सर के साथ। समझना है कि एक्सपायरी से पहले मार्केट एक्शन कैसा होगा। एक बार देख लेते हैं आज के अहम ट्रिगर्स कौन से हैं और फिर जानेंगे कि किस तरह का मार्केट का सेटअप दिख रहा है। डाउ पर लगा है एक बार फिर से रिकॉर्ड पर लगातार दूसरे दिन दिग्गज टेक्नोलॉजी शेयर्स में मुनाफा वसूली से नैस्डैक आधा परसेंट फिसलकर हुआ बंद। बड़े आईपीओस में 10 परसेंट के बजाय 5 परसेंट की हिस्सा बिक्री, ये दी है नई ढील सेबी ने आईपीओ के नियम में। इसका क्या इंपैक्ट पड़ेगा ये जानेंगे अनिल सर के साथ थोड़ी देर में। वहीं आईपीओ मार्केट्स की बात करें तो रेलटेल का आईपीओ दूसरे दिन करीब साढ़े छह गुना से ज्यादा भरा है। आज है इस आईपीओ का आखिरी दिन और न्यूरेका का आईपीओ 40 गुना भरकर हुआ है बंद। और बड़ी खबर आती हुई एसबीआई के लिए एक बड़ा लक्ष्य एक और ब्रोकरेज की तरफ से। अब मॉर्गन स्टैनली 600 का पहला लक्ष्य देख रहा है, पर इससे और ज्यादा ऊपर जा सकता है शेयर, वो है इनका bull case scenario. Anil sir, ढेरों stocks के बारे में बात करनी है और मार्केट में भी एक्शन भरपूर है। कल दोपहर का सेशन काफी इवेंटफुल रहा और बाजार को आपकी भी याद आई, काफी वॉलेटिलिटी देखने को मिली। इसी वॉलेटिलिटी को थोड़ा समझाएं सर, क्योंकि वीकली एक्सपायरी का दिन है और ये जो थोड़ा उतार चढ़ाव है, आपने कहा एक ब्रॉड रेंज है और उसी ब्रॉड रेंज में ऊपर और नीचे जा रहा है बाजार। कैसे समझे एक्सपायरी से पहले एक्शन को?
दीप, तेज दौड़ लगाने के बाद बाजार थोड़े से सीमित दायरे में कारोबार करते हुए दिख रहे हैं, लेकिन तेजी के लिए अभी भी भरपूर ट्रिगर्स है। ऐसा नहीं कि बाजारों में अब आप ये मानकर चलें कि 15,431 का हाई बन गया है और वही टॉप है और उसके पार जाना मुश्किल होगा। हाँ, ये ज़रूर है कि 15,000 15,500 की रेंज में शायद बाजार थोड़ा वक्त बिताने की कोशिश करे और रेंज बाउंड ट्रेड आपको देखने को मिले और दोनों तरफ के मौके मिले। और वैसे ये बाजार की सेहत के लिए अच्छा भी है कि आपको trading के मौके दोनों तरफ मिले, तेजी की तरफ भी और मंदी की तरफ भी। और बिल्कुल वैसा ही ट्रेड होता हुआ दिख रहा है। पिछले दो दिनों से जो हल्का फुल्का करेक्शन हुआ है, साइड वाइज साइडवेज मार्केट रहा है। उसके बाद सबसे अच्छी बात आज के लिए जो है दीप, वो ये नहीं कि ग्लोबल मार्केट्स के ट्रिगर अच्छे हैं या एफआईसी कैश मार्केट में खरीदारी के आंकड़े हैं। सबसे बढ़िया चीज़ जो आज मेरे लिए शुरुआत करने के लिए है वायदा कारोबार की हफ्ते की एक्सपायरी के लिए, और वो ये है दीप कि आज हफ्ते की एक्सपायरी के दिन पुट कॉल रेशियो मुझे कंफर्टेबल लेवल पर आता नजर आ रहा है, 1.17। पिछले दो दिनों के हल्के फुल्के करेक्शन में बाजार हल्के हो चुके हैं। और सबसे बढ़िया बात यह कि अगर तेजी की तरफ बाजार हल्के हैं तो फिर आपके लिए ऊपर बढ़ने की और ऊपर जाने की जगह बन जाती है। तो अच्छी बात यही है, इन आंकड़ों के दम पर आप ये कह सकते हैं कि डाउन साइड बहुत ज़्यादा नहीं है, लिमिटेड है। हाँ, ये ज़रूर है कि बहुत ज़्यादा तेज़ी से हम भागेंगे नहीं, क्योंकि कुछ फैक्टर्स ऐसे हैं जो आपको बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते नहीं दिख रहे हैं, लेकिन आप बहुत गिरेंगे भी नहीं। तो पूरी तरह से आज एक्सपायरी के दिन आपको फिर से दोनों तरफ के ट्रेड देखने को मिलेंगे पिछले दो दिनों की तरह। तो और आपको वही करना है, ब्रेकआउट का इंतज़ार किए बगैर या ब्रेकडाउन का इंतज़ार किए बगैर आपको ट्रेड करना है लेवल्स पर, रेंज पर, ऊपरी रेंज पर बेचना है, निचली रेंज पर खरीदना है। और अगर आप दोनों में से ये करने में थोड़ा सा मुश्किल देख रहे हो तो फिर लोअर लेवल पर खरीदारी करके अगर आप एक तरफा ट्रेड करना चाहते हैं तो बाजार के पहले सपोर्ट लेवल और इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल दोनों पर खरीदारी करें और उसके बाद इंतजार करें वापस से बाउंस का। तो अगर आप स्किल ट्रेडर हैं, टीवी स्क्रीन या trading स्क्रीन के सामने बैठते हैं, हर वक्त प्राइसेस आपकी निगाह में, नज़र में आपके सामने, तब तो आप दोनों ट्रेड कीजिए। और दोनों ट्रेड अगर आपको करना आता है, और मैं बता दूं कॉन्ट्रा ट्रेड करने का एक सिंपल फॉर्मूला यही कि रेंज में जब बाजार होते हैं चार पाँच छः आठ ट्रेड आपको अच्छे मिलते हैं, एक ट्रेड में आपका स्टॉप लॉस ट्रिगर होता है जब रेंज से बहुत नीचे या बहुत ऊपर जाने की कोशिश बाजार करें। तो फिलहाल वो संकेत तो नहीं है, लेकिन फिर भी आप अपने स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ रेंज को कॉन्ट्रा ट्रेड कीजिए। मुझे लगता है आज के दिन वो स्ट्रेटेजी ज़्यादा ठीक रहेगी कि आप दोनों तरफ का ट्रेड लेने की कोशिश करें। और कई सारे ट्रेडर्स ऐसे होते हैं जो शॉर्ट करना नहीं जानते या नहीं करना चाहते, बाई नेचर ऐसा लगता है कि नहीं ना, मुझे तो सिर्फ लॉन्ग ही करना है, तब भी कोई हर्ज नहीं। ये मार्केट लॉन्ग करने वालों को भी रिवॉर्ड कर रहा है। और लॉन्ग करने के मामले में फिर आप पहले support level, important support level पर बाजार के मूड माहौल के साथ खरीदिए और वापस से जब बाउंस आए तो आप एक्यूमुलेट कीजिए। फिर सिर्फ एक ही लेवल पर लेकर निचले वाले लेवल का स्टॉप लॉस मत लगाइए, कम से कम एक या दो लेवल पर आपको खरीदना है और तीसरे लेवल के नीचे जाकर स्टॉप लॉस लगाना है। ये स्ट्रेटेजी के साथ आज आप चलेंगे तो मुझे लगता है कि आपके लिए बेनिफिशियल होगा। तो दीपा, एक अच्छे trading सेशन के लिए I am sure हमारे ट्रेडर्स को और इन्वेस्टर्स को तैयार हो जाना चाहिए।
बिल्कुल अनिल जी, तो एक बढ़िया trading सेशन के लिए तैयार हो रहे हैं। सर, एक छोटा सा सवाल इस पर बन रहा था पोजीशंस के हिसाब से, हालांकि एग्जिस्टिंग पोजीशंस तो हम डे के लिहाज से बात करेंगे, पर अगर किसी ने पोजिशनल व्यू बाजार पर बना के रखा हुआ है और वो पिछले दो तीन दिन के कंसोलिडेशन या हल्की गिरावट में घबरा रहा हो, उन्हें क्या ध्यान में रखना पड़ेगा सर?
घबराने जैसा हुआ क्या है दीप? ऐसा कुछ भी नहीं हुआ कि जिससे आप घबराए। घबराने जैसा ऐसे कि मैं दो दिन से लाल निशान में देख रहा हूँ, अब मेरी आदत नहीं है लाल निशान में देखने की बाजार को। और परसों तो कितना एक पॉइंट गिरा था nifty, कल जरूर सौ पॉइंट गिरा है। परसों बैंक nifty आप देखिए इतना ख़राब नहीं था, कल कल भी बैंक nifty मुश्किल से पौने दो सौ, दो सौ पॉइंट गिरा है। तो ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है जिससे कि आप घबराएं। लाइफ टाइम हाई पर है हम, राइट? सैंतीस हज़ार सात सौ के आसपास का लाइफ टाइम हाई बनाया और अब भी सैंतीस हज़ार के आसपास बंद हो रहे हैं, मुश्किल से डेढ़ दो परसेंट, दो परसेंट लाइफ टाइम हाई से नीचे। तो उसमें कोई बहुत बड़ी बात है नहीं। प्रॉब्लम क्या है, घबराने का मामला तब आता है जब आपकी पोजीशन ज़रूरत से ज़्यादा हो, करेक्ट? और तो ऐसी सिचुएशन में जब आपको रेंज बाउंड मार्केट दिखे तो दो चीज़ करनी चाहिए। आपके पास अगर इंडेक्स में ट्रेड करना है तो कॉन्ट्रा ट्रेड कीजिए, और इंडेक्स में ट्रेड नहीं करना है तो फिर stocks में, उन stocks में ट्रेड कीजिए जहां पर आपको ब्रेकआउट के सिग्नल आ रहे हैं। इस मार्केट में कई सारे stocks ऐसे हैं दीप, जहां बड़े ब्रेकआउट्स आपको आते हुए दिखेंगे। मसलन सरकारी बैंक देखिए, सारे सरकारी बैंक जबरदस्त एक्शन में है, यहां ब्रेकआउट्स आ रहे हैं तो आप ब्रेकआउट को खेलिए, वो वो ज़्यादा सही तरीका है, बजाय इसके कि आप सिर्फ ये सोचें कि अब मैं क्या करूं, इंडेक्स मूव नहीं करा। इंडेक्स में अगर आप कॉन्ट्रा ट्रेड लेकर कर सकते हैं बहुत अच्छा, इंडेक्स ट्रेड नहीं कर सकते तो stocks पर फोकस कीजिए और stocks आपको अभी भी मूव देंगे। ये मार्केट ऐसा है जिसमें अभी तक कुछ भी बदला या बिगड़ा नहीं है। स्टॉक स्पेसिफिक करेक्शन भी है तो स्टॉक स्पेसिफिक मौके भी हैं, आपको सही जगह रहना है। अगर आप सही जगह पर हैं तो स्टॉक स्पेसिफिक मौकों मौके को छोड़िए मत और वहां पर ट्रेड कीजिए। और आज का फेवर उस लिहाज से जाहिर सी बात है कि सरकारी बैंक रहने वाले हैं, आपको वहां मौके मिलेंगे, वहां ट्रेड कीजिए।
बिल्कुल, सरकारी बैंक्स तो फ्लेवर हैं ही। और अनिल जी ने बजट के दिन और बजट के बाद जब हम सुबह चर्चा कर रहे थे तो अनिल जी ने बोला था कि अब आप फोकस करिए सरकारी कंपनीज को, इन पर्टिकुलर सरकारी बैंक्स ये इस साल या आने वाले समय के लिए एक बड़ी थीम बन सकते हैं। तब से देखिए अब तक पीएसयू बैंक्स में दमदार तेजी है। कल सात परसेंट का इंडेक्स का उछाल आपने पीएसयू बैंकिंग इंडेक्स में देखा था और दिग्गज बैंक्स आउट परफॉर्म करते हुए दिख रहे हैं। एक बार देख लेते हैं कि अनिल जी ने पीएसयू बैंक्स पर आपको क्या सलाह दी थी।
अगर एक जगह कहीं पैसा लगाना है इस बजट के बाद, सरकारी बैंक, सरकारी बैंक जो समझ में आए आपको वो खरीद लीजिए, जो समझ में आए, जितना समझ में आए खरीद लीजिए।
पीएसयू बैंक्स,
ये सरकारी बैंकों में नीचे की रिस्क नहीं के बराबर है, अपसाइड कुछ भी हो सकती है, पहली चीज।
हम्म
दूसरी, गवर्नमेंट ने जो बजट में नहीं कहा वो बजट के बाद वित्त मंत्री ने कहा है। वो पहले ये था कि हम हर एक स्पेस में तीन चार तीन चार प्लेयर हमारे पास होने चाहिए, राइट।
जी।
अब वो एक प्लेयर से भी संतुष्ट है, यानी कि बहुत जल्दी है, लेकिन एक एसबीआई से भी काम चल जाएगा, बाकी बीओबी, पीएनबी और लंबी लिस्ट ना हो।
हम्म
तो ये बड़ा शिफ्ट है सोच में।
अनिल जी, सरकार की जो सोच में शिफ्ट था उसको आपने सबसे पहले पकड़ लिया था सर, और पीएसयू बैंक की थीम को आइडेंटिफाई करा था और इसी थीम में आज व्यूअर्स के लिए थोड़ा एक आउट ऑफ टर्न सरप्राइज भी हम दे रहे हैं। तो बिगुल बजाते हैं अनिल जी के लिए स्टॉक ऑफ द डे का। अनिल जी, आपकी identified theme sir stock of the day में आपने चुनी है, बताएं सर।
एसबीआई, एसबीआई में बड़े तेजी के संकेत आते हुए दिख रहे हैं। आज मॉर्गन स्टैनली की जो रिपोर्ट है वो रिपोर्ट आपको बेहद बुलिश नजर आएगी, लेकिन मॉर्गन स्टैनली की रिपोर्ट आज आई है। हम बजट के वक्त से कह रहे हैं कि ये साल सरकारी बैंकों का है। जो सरकारी बैंक आपको समझ में आए, SBI, BOB, PNB, Canara bank, Indian bank से लेकर जम्मू कश्मीर बैंक से लेकर जहां तक नीचे तक आपको जो बैंक समझ में आता है वो लीजिए। और ये साल बड़ी तेजी का दिन है। और दीप, आप मॉर्गन स्टैनली की भी रिपोर्ट देखी है, उन्होंने बुल केस सिनेरियो में सात सौ पैंसठ रुपये का टारगेट दिया है, जो कि मेरा मानना है कि बहुत कम है। गौर से सुनिएगा, मैं फिर से कह रहा हूँ, जो बुल केस सिनेरियो में यानी कि बेस्ट केस सिनेरियो के बहुत बढ़िया मूड माहौल बाजार का रहे और इकोनॉमी का रहे तो सात सौ पैंसठ रुपये तक जा सकता है एसबीआई। मेरा ये मानना है कि ये टारगेट बहुत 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 छोटा है। क्यों है वो मैं आपको बताता हूँ। जिस तरह की इकोनॉमिक रिकवरी के संकेत आ रहे हैं, अगर ये संकेत मजबूत है तो फिर एसबीआई सिर्फ आ, अपनी बुक वैल्यू पर आकर ट्रेड करेगा या बुक वैल्यू से दो गुना पर ट्रेड करेगा, ये संभव ही नहीं है। अपनी बुक वैल्यू के हिसाब से दो गुना देखें तो आपको 750 775 के टारगेट आते हैं जो मॉर्गन स्टैनली ने दिए हैं। आराम से एसबीआई अपनी बुक वैल्यू के तीन तीन गुना पर ट्रेड करे तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, और पहले कर चुका है। पहली चीज़ 2000 से 2010 के वक्त जो तेजी बनी थी एसबीआई में, जो लीडरशिप आई थी बैंकिंग शेयरों में, वो मेरे ख्याल से ज़बरदस्त थी और लगभग लगभग सारे सरकारी सारे प्राइवेट बैंक्स, चाहे आप एचडीएफसी बैंक ले लें, आईसीआईसीआई बैंक ले लें, उनके मुकाबले में दोगुना से ज़्यादा एसबीआई बढ़ा था। तो मेरा ये मानना है कि अगर रूरल इकोनॉमी की बड़ी स्टोरी है, इकोनॉमिक ग्रोथ के रिवाइवल वाली स्टोरी है, तो एसबीआई आपको फिर इस लिहाज से चार डिजिट में दिखना चाहिए। जाहिर सी बात है ये चार डिजिट की यात्रा तुरंत नहीं होगी, साल छः महीने में नहीं होगी और नहीं एक तरफा होगी, लेकिन दीप ये मेरा मानना है कि ये स्टॉक अब बड़ी तेजी के लिए तैयार होता हुआ दिख रहा है और इस लिहाज से इसे लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिहाज से भी रखना चाहिए। हम लगातार पहले से ही कह रहे हैं, काफ़ी लंबे समय से ढाई सौ रुपये के आसपास से लगातार रिकमेंड कर रहे हैं और अब भी मुझे लगता है कि बड़े इन्वेस्टमेंट के लिए लंबे समय के लिए जिनका तीन से पाँच साल का व्यू है उनके लिए एसबीआई एक बहुत ही बेहतरीन बेट हो सकता है। जो लोग शॉर्ट से मीडियम टर्म के लिए टारगेट ट्रेड करना चाहते हैं वो चार सौ दस रुपये का स्टॉप लॉस रखें और ऊपर की तरफ के जो टारगेट बनेंगे 420, 428, 435 और 450 रुपये तक के टारगेट आज और पोजिशनली कुछ दिनों में आते हुए दिख सकते हैं। तो एसबीआई के लिए बड़ा अपग्रेड है। पीएनबी आज ऑलरेडी वायदा कारोबार के बैन में आ चुका है और बाकी सरकारी बैंकों में आपको जो जहां जैसे पसंद है, आप देखिए प्राइवेटाइजेशन के नाम से चार सरकारी बैंक लगातार दो दिन से ऊपरी सर्किट 20-20 परसेंट का लगा रहे हैं। Bank of Maharashtra, bank of India, IOB जैसे stocks सारे के सारे सेंट्रल बैंक सब मजबूत होते दिख रहे हैं। तो आ, बड़ा एक्शन सरकारी बैंकों में और सबसे बढ़िया बात यह है कि ये अंडर ओन्ड है, बहुत सारे फंड्स के पास है नहीं। अब उन्हें समझ में आ रहा है। सबसे बड़ी अंडर ओनरशिप आप चाहें nifty के बाहर के stocks की ना भी रखेंगे, चलिए आपको नहीं लेना है, बैंक ऑफ इंडिया नहीं लेंगे, पीएनबी नहीं लेंगे, बीओबी, लेकिन एसबीआई को आप नज़रअंदाज कर ही नहीं सकते। nifty का स्टॉक है और लेना ही पड़ेगा। तो अब जो ये मिस आउट करने वाली फीलिंग है फंड्स में एसबीआई को, वो फीलिंग वापस आने वाली है और मुझे लगता है कि एसबीआई उस लिहाज से बड़े एक्शन में रह सकता है आज के लिए। इसलिए मैंने लंबे समय बाद स्टॉक ऑफ द डे के लिए एसबीआई को चुना है।
बिल्कुल, तो कन्विक्शन रहा है अनिल जी का और उन्होंने कहा है इस साल की थीम आपके लिए पीएसयू बैंक्स बन सकते हैं। आने वाले सालों के लिए एक बड़ी थीम बनती हुई दिख रही है एसबीआई, यहाँ पर रखें नजर।
शॉर्ट टर्म के लिए आपके पास टारगेट्स हैं, पोजिशनल टारगेट्स हैं, और अगर आप पोर्टफोलियो में लेना चाहते हैं तो अनिल जी कह रहे हैं फोर डिजिट स्टॉक यानी कि हज़ार के लेवल्स आ सकते हैं। मॉर्गन स्टैनली का जो बुल केस है वो कम लग रहा है, इससे भी बड़ी तेजी आपको आ सकती है। तो अनिल जी की तरफ से राय एसबीआई यहां पर रखें नजर। सर पीएसयू बैंक्स पर तो नजर रखेंगे, पर एक और बड़ी खबर आई है कल जो सेबी की बोर्ड बैठक थी कल शाम को, वहां पर बड़ी आईपीओ के नियम में थोड़ी राहत दी गई है। इस नियम बदलाव या इस चेंज ऑफ स्ट्रैटेजी को किस तरह समझे सर, ये क्या इंडिकेट कर रहा है सेबी की तरफ से?
On the face of it आप कह सकते हैं दीप कि ये एलआईसी के आईपीओ के लिए किया गया है, लेकिन सिर्फ एलआईसी के आईपीओ को इसका फायदा होगा ऐसा नहीं है, आने वाली कई कंपनियों को इसका फ़ायदा होगा। ये अच्छा नियम है। इस नियम में ये कहा गया कि आपको जो आमतौर पर प्रमोटर्स को अपनी हिस्सेदारी 100 परसेंट से 75 परसेंट लानी होती है, मिनिमम पब्लिक फ्लोट 25 परसेंट होना चाहिए। उस लिहाज से पहले तीन साल का समय मिलता था, अब पाँच साल का समय मिलेगा, तो आपके लिए समय एक्स्ट्रा मिल रहा है, पहली चीज़ तो ये है। दूसरी बात यह कि अगर आपका दस हज़ार करोड़ से ज़्यादा का आईपीओ है या फिर आपका मार्केट कैप एक लाख करोड़ से ज़्यादा का हो जाता है तो आप छो, साइज छोटी कर सकते हैं, एक साथ ही आपको पूरा का पूरा लाने की ज़रूरत नहीं, पाँच परसेंट का भी आप आईपीओ ला सकते हैं, ये बड़ी रियायत है। तो सीधे सीधे तौर पर एलआईसी, मैं तो फिर भी मैं ये कहूँगा एलआईसी के आईपीओ में सोचने की भी ज़रूरत नहीं है। एलआईसी के आईपीओ में सिर्फ सरकार को थोड़ा सा एक दो चीज़ें करनी है और अगर वो कर दे तो बहुत ही बढ़िया। पहली चीज़, आप रिटेल को भरपूर अलॉटमेंट दीजिए, एलआईसी के पॉलिसी होल्डर को भरपूर अलॉटमेंट दीजिए। ये 15 परसेंट वाला जो 10 परसेंट वाला कोटा है आपके लिए रिटेल का, उस पर रेस्ट्रिक्शन मत रखिए। एलआईसी के पॉलिसी होल्डर्स के लिए स्पेशल अलॉटमेंट दीजिए, आखिर वो कस्टमर है उनसे एलआईसी बनाए। एलआईसी के और जो हिंदुस्तान के रिटेल शेयर होल्डर्स हैं वो हिंदुस्तान की कंपनियों की वेल्थ में अपना हिस्सा लें, इसमें कोई गलत नहीं है। मैं आपको फिर एग्जाम्पल याद दिलाना चाहता हूँ, एक ज़माना था जब रशिया में सरकारी कंपनियों के डाइवेस्टमेंट हुए थे और सरकारी कंपनियों के आईपीओ आए थे, तो वहाँ की सरकार ने सारा का सारा आईपीओ सरकारी कंपनियों का रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए फिक्स किया था कि हम पूरा रिटेल को देंगे, अच्छे वैल्यूएशन पे देंगे और उसके बाद लिस्टिंग के बाद जो फंड्स हैं उन्हें खरीदना है मार्केट से खरीदे, रिटेल इन्वेस्टर्स को भी दें। और एलआईसी के आईपीओ में एक काम और करना चाहिए, रिटेल इन्वेस्टर्स को और पॉलिसी होल्डर्स को एक स्पेशल डिस्काउंट मिले जिससे कि उन्हें आकर्षण आए इस आईपीओ को लेकर और कैपिटल मार्केट को लेकर। तो ये आईपीओ हिंदुस्तान में इक्विटी कल्चर बढ़ाने में, बदलने में एक बड़ा गेम प्ले कर सकता है और इस आईपीओ को सरकार को वेस्ट नहीं होने देना चाहिए, ऐसा मेरा स्ट्रांगली मानना है। क्योंकि एलआईसी के साथ पूरे देश के लोगों का भरोसा है, न सिर्फ पॉलिसी होल्डर्स का बल्कि जिनके पास एलआईसी की पॉलिसी नहीं है वो भी भरोसा करते हैं। और ऐसे में अगर आप एक अच्छे डिस्काउंट पर रिटेल के लिए पूरे कोटे के साथ अगर एक आईपीओ लेकर आए, पॉलिसी होल्डर्स को अच्छा अलॉटमेंट दें, तो इससे बढ़िया बात हो नहीं सकती। अल्टीमेटली एलआईसी सरकारी कंपनी है, सरकार देश की जनता की है और देश की जनता का सरकारी संपत्तियों पर इनडायरेक्टली हक है। और अगर ऐसे में आप पूरा आईपीओ, पूरा तो खैर क्या देंगे और पूरा तो रिटेल की ताकत भी नहीं कि भर पाए, लेकिन अगर आप एक अच्छा पोर्शन आप रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए देते हैं तो मुझे लगता है ये बहुत बढ़िया बात होगी। इस पर बहुत गंभीरता से सोचना चाहिए और विचार करना चाहिए ताकि लोगों को जो आमतौर पर जो एक बड़ी निराशा होती कि आईपीओ जो अच्छे हैं, हम स्ट्रांगली रिकमेंड करते हैं, पचास सौ दो सौ गुना भर जाते हैं, मिलता कुछ नहीं है, खाली देखकर खुश होते हैं, दुखी होते हैं, अरे ये तो डबल हो गया, लिस्टिंग पे तीन गुना हो गया। एल डबल होना हो वो अलग बात है, लेकिन अगर एल जैसा आईपीओ आपको बीस पच्चीस परसेंट का रिटर्न आपको लिस्टिंग पर दे जाए तो कितने रिटेल इन्वेस्टर खुश होंगे, वो सोचने वाली बात है। तो मुझे लगता है कि दीपम को, government of India, finance ministry को इस बारे में बहुत स्ट्रांगली सोचना चाहिए, विचार करना चाहिए कि किस तरह से आप एलआईसी के आईपीओ में रिटेल इन्वेस्टर्स को ज़्यादा से ज़्यादा अलॉटमेंट दे सकते हैं, अच्छे से अच्छे डिस्काउंट पर दे सकते हैं और साथ ही पॉलिसी होल्डर्स को भी आप कुछ प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट दें, इससे बढ़िया बात नहीं हो सकती। जी दीप।
बिल्कुल अनिल जी, तो एलआईसी की आईपीओ की तैयारी है, एक बड़ी राहत सेबी की तरफ से आ गई है, पर इसको आप एज अ होल थीम देखें। पर हाँ, एलआईसी की आईपीओ के लिए हो जाइए तैयार और बड़ा रिटेल पोर्शन मिले, यही हमारी आशा है। चलिए सर, यहाँ पर हमारा फोकस रहेगा, पर आज के बाजार की बात करते हैं, क्या कह रहे हैं आज के संकेत?
देखिए दीप, आज के संकेतों में अगर आप देखेंगे तो ग्लोबल संकेत पॉजिटिव साइड पर हैं। एफआईएस के संकेत मैंने न्यूट्रल ही रखे हैं, घरेलू फंड्स के संकेत नेगेटिव साइड पर हैं। आज के जो बदलाव है संकेत में, जो सबसे बड़ा बदलाव है वो वायदा कारोबार के संकेत। वायदा कारोबार के संकेत मेरे न्यूट्रल से पॉजिटिव साइड पर आते हुए दिखे, क्योंकि पोजीशंस हल्की हुई है, ये एक अच्छा संकेत है। सेंटीमेंट और ट्रेंड में मेरे लिए कोई बदलाव नहीं, पिछले दो दिनों से भले हल्के लाल निशान में हम बंद हो रहे हैं, लेकिन सेंटीमेंट अब भी पॉजिटिव है, ट्रेंड अब भी पॉजिटिव है। nifty के लिए आज का डे सपोर्ट जोन 15,115, 15,165 मानकर चलिए। इसके नीचे जाने की संभावना बहुत कम है, नहीं के बराबर है। फिर भी एक रेंज और आपको हाथ में रखनी चाहिए, वो है 15,000 से लेकर 15,065 की। ऊपरी रेंज 15,240 से 15,310 की निकल के आती है, 310 315 की। उसके ऊपर 15,340, 15,425 perfect profit booking zone Nifty के लिए आपका है। बैंक nifty का जहां तक सवाल है, 36,625 और 36,750 ये तुरंत बैंक nifty के लिए एक मजबूत सपोर्ट है। इसके नीचे जाने पर 36,400, 36,450 स्ट्रॉन्ग बाय जोन है और उस रेंज में वैसे तो आएगा नहीं, आए तो खरीदारी का मौका छोड़ना नहीं है। ये आपके लिए बैंक nifty का सपोर्ट जोन। ऊपरी स्तरों पर इकतीस हज़ार तीन इकतीस हज़ार एक सौ, इकतीस हज़ार तीन सौ हल्का सा रुकावट का लेवल है, छोटा, बहुत बड़ा नहीं। उसके पार निकलने के बाद माफ कीजिएगा सैंतीस एक सौ, सैंतीस तीन सौ हल्की रुकावट का लेवल है ऊपर की तरफ। उसके पार निकलने के बाद सैंतीस हज़ार चार सौ पचास से लेकर सैंतीस हज़ार सात सौ तक की रेंज बैंक nifty में भी ऊपर प्रॉफिट बुकिंग जोन के तौर पर आती है।
ओके, तो यह आपके लिए बड़ी रेंजेस जहां पर रखनी है नजर। दिन की रेंज क्या रहेगी सर?
पंद्रह हज़ार एक सौ पैंसठ, पंद्रह हज़ार दो सौ चालीस, ये दिन की पहली रेंज है nifty के लिए छोटी। पंद्रह एक सौ पंद्रह, पंद्रह तीन सौ पंद्रह ये दिन की मीडियम रेंज है और बड़ी रेंज दीप जो निकल कर आएगी वो पंद्रह हज़ार पैंसठ से लेके पंद्रह हज़ार तीन सौ चालीस की आप मानकर चल सकते हैं और ज़्यादा हुआ तो पंद्रह हज़ार तीन चार सौ पच्चीस के आसपास की। तो फिलहाल मैं पंद्रह हज़ार तीन सौ चालीस तक की लेकर चल रहा हूँ, लेकिन पंद्रह हज़ार चार सौ पच्चीस तक का भी रास्ता खुलता है ऊपर की तरफ। बैंक nifty का जहाँ तक सवाल है, छत्तीस हज़ार सात सौ पचास, सैंतीस हज़ार तीन सौ, ये आज के दिन की छोटी रेंज है। छत्तीस हज़ार छः सौ पच्चीस, सैंतीस हज़ार चार सौ पचास दिन की मीडियम रेंज है और बड़ी रेंज के तौर पर छत्तीस हज़ार चार सौ पचहत्तर से सैंतीस हज़ार सात सौ की रेंज लेकर आप चल सकते हैं। जी दीप।
ओके, तो ये है आपके लिए दिन की रेंजेस जहां पर नजर रखनी है। वीकली एक्सपायरी ऑफकोर्स तो थोड़ी वॉलेटिलिटी रहेगी। सर, इस बीच एफआईएस की पोजीशनिंग क्या बता रही है, विक्स के क्या संकेत हैं?
एफ की पोजीशनिंग देखिए दीप, कोई खास बदलाव नहीं, इकसठ परसेंट से लॉन्ग पोजीशन बढ़कर बासठ परसेंट हुई है। जो बदलाव बड़ा है वो मैं आपको डिस्कस कर ही चुका हूँ। पुट कॉल रेशियो 1.29 से 1.17 आया है, ये कंफर्टेबल है। विक्स भी लगभग लगभग उन्हीं लेवल के आसपास है जहां पर था, आ, कोई खास बदलाव नहीं। जिन लोगों की तेजी की पोजीशन है बाजार में उनके लिए स्टॉप लॉस का एक ही लेवल है 15,100। दिन के दौरान या फिर क्लोजिंग बेसिस पर 15,100 के नीचे बंद हो तो आप यहाँ पर अपनी पोजीशन को कम करें। बैंक nifty के लिए कल का लो 36,750 ये आपका स्टॉप लॉस है इंट्राडे के लिए भी और क्लोजिंग बेसिस पर भी इस पर आपको फोकस करना है। जहां तक शॉर्ट पोजीशन का सवाल है, पंद्रह हज़ार तीन सौ पंद्रह ये आप एक बार शॉर्ट पोजीशन के लिए स्टॉप लॉस का लेवल रख सकते हैं इंट्राडे और क्लोजिंग बेसिस पर, और साथ ही बैंक nifty पर सैंतीस हज़ार तीन सौ पचास ये आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए इंट्राडे और क्लोजिंग बेसिस पर। देखिए आपको अब तक की बेस्ट क्लोजिंग दीप मिली है पंद्रह हज़ार तीन सौ चौदह की, इसके ऊपर आप स्टॉप लॉस रख लीजिए। सैंतीस हज़ार तीन सौ छः की बेस्ट क्लोजिंग मिली है बैंक nifty पर, इसके ऊपर का सैंतीस तीन सौ पचास का स्टॉप लॉस रख लीजिए। पंद्रह तीन सौ पंद्रह रखना है या पंद्रह तीन सौ पच्चीस रखना है, पाँच दस पॉइंट आप, आप अपना दिमाग लगा लीजिए, लेकिन स्टॉप लॉस यही है जिन पर आपको फोकस करना है।
ठीक है, तो ये है आपके लिए स्टॉप लॉसेस एग्जिस्टिंग पोजीशन के लिए ध्यान रखें। यहाँ पर नई पोजीशंस कैसे बनाए सर?
देखिए नई पोजीशन का जहां तक सवाल है दीप, आ, खरे nifty में खरीदारी करिए। छोटा स्टॉप लॉस दे रहा हूं अभी कल के लोज के आसपास 15,150 का, जिनको डीप लगाना है वो 15,100 का लगाइए, लेकिन 15,150 का स्टॉप लॉस मेरे ख्याल से काफ़ी है। 15,240, 15,310, 15,340, पंद्रह चार सौ, चार सौ पच्चीस, ये सारे टारगेट हैं ऊपर के जिनके लिए बैंक जिन nifty में आपको करनी खरीदारी। जो लोग शॉर्ट करना चाहते हैं 15,340 से 15,425 की रेंज में चांस ले सकते हैं। 15,450 का स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस होगा आपके लिए। 15,315, 15,250 और 15,210 ये तीन टारगेट होंगे जिनके लिए आपको nifty में बिकवाली करनी चाहिए ऊपर की रेंज में। ये है आपके लिए nifty के लेवल। आइए बैंक nifty के लेवल भी दे दूं आपको। बैंक nifty खरीदिए कल के लोस के स्टॉप लॉस के साथ 36,750 आपका स्टॉप लॉस का लेवल है।
सैंतीस हज़ार एक सौ, सैंतीस हज़ार तीन सौ, सैंतीस हज़ार चार सौ पचास और सैंतीस हज़ार पाँच सौ, ये सारे लेवल्स हैं जिनके लिए बैंक nifty में करनी है आपको खरीदारी। और जो लोग बेचना चाहते हैं वो सैंतीस हज़ार चार सौ पचास के ऊपर से बेचने का मन बना सकते हैं अगर आए वो लेवल तो। सैंतीस तीन सौ, तीन सौ पच्चीस हल्की रुकावट का लेवल है कल का हाई का, लेकिन मैं वहाँ पर बेचने के बजाय वहाँ रिव्यू करने की बात कहूँगा, जल्दबाजी में नहीं बेचना है, थोड़ा ऊपर में बेचिए। सैंतीस चार सौ पचास के आसपास ज़्यादा सेफ है, रिस्क कम है बेचने की। सैंतीस सात सौ तक आपके लिए बेचने की जगह है, तो ऐसे में स्टॉप लॉस थोड़ा दूर दे रहा हूँ सैंतीस हज़ार सात सौ पच्चीस का, वो स्टॉप लॉस लगाकर बेचिए। सैंतीस हज़ार तीन सौ पच्चीस, सैंतीस हज़ार एक सौ और सैंतीस हज़ार, छत्तीस हज़ार नौ सौ पच्चीस और छत्तीस हज़ार सात सौ पचहत्तर, ये सारे लेवल हैं जिनके लिए आपको बैंक nifty में ऊपर में करनी है बिकवाली। जी दीप,
सर, नई पोजीशंस स्पेशली जो बाइंग वाली है वो देखकर एक आप संकेत दे रहे हैं कि शायद अगर मोमेंटम बढ़ता है तो नए हाइज फिर से पॉसिबल या एटलीस्ट नए हाइज के करीब फिर से पॉसिबल आपको बाजार आते हुए दिखते हैं।
आज मुश्किल है, आज के लिए नहीं सोच रहा मैं, लेकिन आएंगे वापस ये, क्योंकि आज देखिए nifty पंद्रह चार सौ इकतीस है, यानी कि आपको करीबन सवा दो सौ ढाई सौ पॉइंट चाहिए। अभी तक उतने दमदार संकेत नहीं कि आप ढाई सौ पॉइंट nifty पर बढ़ जाए, करेक्ट। आ, वो मैं थोड़े और आगे आपको बताऊंगा, न ग्लोबल संकेत है न डेटा में उतने मजबूत संकेत है। आ, बैंक nifty में आपको सैंतीस हज़ार सात सौ के ऊपर हाई बनाना है, यानी कि आठ सौ पॉइंट चाहिए, तो सवा दो सौ पॉइंट nifty, आठ सौ पॉइंट बैंक nifty ना आज तो नहीं लगता। फिर हो जाए तो कोई बात नहीं, आ, हो जाए ना हाई बन जाए, मैं गलत पढ़ूँ तो मुझे खुशी होगी इस बात की, लेकिन फिलहाल ऐसे संकेत अभी तक नहीं है, अनलेस कि डाउ फ्यूचर ढाई तीन सौ पॉइंट बढ़ जाए, कर जाए, कुछ ऐसा हो जाए, या कुछ और अच्छी एक आध खबर आ जाए, या सरकारी बैंकों में आग ही लग जाए कि भाई नहीं अब तो ये रुकेंगे ही नहीं, आ, कुछ ऐसा हो जाए वो तो पता नहीं, बट डेटा के लिहाज से देखें तो शायद आज ना हो, थोड़ा और इंतज़ार करना पड़े।
ओके, आज ना हो बट पोजिशनल बेसिस पर लग रहा है कि बाजार फिर से ऊपर जा सकते हैं। और अनिल जी आपको लगातार कह भी रहे हैं घबराने की बात नहीं है, इस डिप में आ, मौके ढूंढिए, थोड़ा कंसोलिडेशन है पर ये अच्छा ही है बाजार के लिए। सर, वायदा कारोबार के बैन की लिस्ट ट्रिपल हो गई है। पीएनबी तो है ही, आ, सेल तो है ही, साथ में पीएनबी और आइडिया ज्वाइन कर गए हैं, तो सेल बैन में बना हुआ है, पीएनबी आइडिया फ्रेश एडिशन है, ये ध्यान में रखिए। सर, फंड्स का डेटा समझाएं, क्या संकेत आ रहे हैं वहां से?
मैंने एफ I S के डेटा डीप न्यूट्रल साइड पर रखे हैं, उसकी वजह है कि एक हज़ार आठ करोड़ की कैश में खरीदारी है एफ I S की तरफ से, ठीक है, लेकिन उसके सामने आप देखिए इंडेक्स में उन्होंने एक सौ बयासी करोड़ की बिकवाली की है और साढ़े छः सौ करोड़ के stocks भी बेचे हैं, यानी कि नेट नेट बहुत बड़ी खरीदारी नहीं है। मुश्किल से आप देखिए साढ़े आठ सौ करोड़ और कितना हो गया आपका हज़ार करोड़, यानी कि डेढ़ सौ पौने दो सौ करोड़ की ही नेट खरीदारी एफ I S की बनकर आती है, जो कि आंकड़ा छोटा है। घरेलू फंड ने बारह सौ तिरासी करोड़ की दमदार बिकवाली की है, तो इसलिए घरेलू फंड के आंकड़े तो नेगेटिव साइड पर है और एफ I S के जो आंकड़े हैं वो आंकड़े हैं आपके लिए न्यूट्रल। अब आइए वायदा कारोबार की तरफ। nifty में तीन लाख शेयरों से ओपन इंटरेस्ट बना है, यहाँ पर थोड़ी सी शॉर्ट पोजीशन बनी है। बैंक nifty पर दो लाख शेयरों से घटा है, लॉन्ग अनवाइंडिंग हल्की सी हुई है। अहम लेवल क्या है? पहले तो 15,000 बहुत ही मजबूत सपोर्ट है जहां पर हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है पुट में, उसके ऊपर 15,200 जहां पर आप बंद हुए, ये आपके लिए पूरी तरह से निर्णायक लेवल रस्साकशी वाला है। और क्यों है दीप, वो समझ लीजिए। 15,200 के पुट पर और कॉल पर दोनों में 22-22 लाख शेयरों का ओपन इंटरेस्ट है 15,200 पर, ठीक है। अब मजे की बात क्या है, आज आप खुलेंगे 15,200 के ऊपर, 15,250 आपका दिखा रहा है, ठीक है, और nifty दो पॉइंट डिस्काउंट पर बंद हुआ है, तो पाँच पॉइंट सात पॉइंट अगर प्रीमियम हो जाए, पाँच दस पॉइंट तो अलग बात है, तो आप 15,240 के आसपास खुल रहे हैं, ठीक है, क्लियर है। अगर 15,240 के आसपास आप खुल रहे हैं तो फिर इसका मतलब क्या है? इसका मतलब दीप ये कि जो लोग कल 15,200 के कॉल्स पर राइट करके गए 14 लाख शेयर, ये थोड़े तनाव में आएंगे कि हमारी कॉल राइटिंग गलत हो गई, तो थोड़ी शॉर्ट कवरिंग आपको इनकी मिलेगी। लेकिन ऊपर जो बैरियर है वो 15,300 315 की रेंज में, और वो क्यों है मैं बता दूं। 15,300 पर 23 लाख शेयर कल कॉल्स में जुड़े और कुल मिलाकर है 48 लाख शेयरों का ओपन इंटरेस्ट जो हाईएस्ट है। तो इनिशियली जो मुझे नजर आ रहा है, नजर आ रहा है वो रेंज 15,200 से लेके 15,300 की है। अब इस रेंज में प्रीमियम का एडजस्टमेंट गिन के अगर आप देखेंगे तो नीचे कितना जा सकता है, 35 पॉइंट की जगह पंद्रह एक सौ पैंसठ, ऊपर कितना जा सकता है 40 पॉइंट की जगह पंद्रह तीन सौ चालीस। तो बेसिकली 30 35 पॉइंट 40 पॉइंट आप दोनों तरफ और गिन लें और ये रेंज होगी आपकी 15,200 15,300। वायदा कारोबार में एकदम क्रिस्टल क्लियर डेटा है आज के लिए। तो 15,340 के आसपास ऊपर रुकावट है, पंद्रह एक सौ पैंसठ के आसपास नीचे आपको सपोर्ट है। ये प्रीमियम का एडजस्टमेंट है और डेटा के लिहाज से पंद्रह दो सौ पंद्रह तीन सौ आपकी आज की रेंज निकल जाती है। ये एकदम क्रिस्टल क्लियर डेटा है दीप।
बिल्कुल, तो क्लियर लेवल्स निकल कर आ रहे हैं जहां पर आपको नजर रखनी है। अब बैंक nifty के लिए क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं सर?
दीप देखिए, बैंक nifty के लिहाज से अगर आप देखेंगे तो बैंक nifty के लिए जो लेवल सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उसको आपको सैंतीस हज़ार के लेवल पर फोकस करना है, ठीक है। सैंतीस हज़ार का लेवल क्यों सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है? क्योंकि सैंतीस हज़ार के पुट पर सात लाख शेयर हैं, कॉल्स पे दस लाख शेयर हैं और आज आप खुलेंगे सैंतीस हज़ार एक सौ के आसपास, ठीक है। सैंतीस हज़ार एक सौ के आसपास खुलने के बाद जो सैंतीस हज़ार के कॉल राइटर हैं, ज़्यादा नहीं है, हैं दस लाख शेयर ही, लेकिन ये थोड़ी सी रिस्क पर है। तो ऐसी सिचुएशन में आपके लिए सैंतीस हज़ार तीन सौ से लेके सैंतीस हज़ार चार सौ पचास तक जाने का रास्ता खुल जाता है। नीचे की तरफ सीधा सपोर्ट छत्तीस हज़ार सात सौ पचास के आसपास का है, जो हम डेटा में डिस्कस कर चुके हैं। तो मेक और ब्रेक निर्णायक लेवल आपके लिए सैंतीस हज़ार का है बैंक nifty पर और पंद्रह हज़ार दो सौ है nifty पर।
ओके, तो ये है आपके लिए क्लियर लेवल्स आज के लिए। वीकली एक्सपायरी का दिन है, देखते हैं किस तरह का एक्शन रहेगा। थोड़ी देर में हमारे experts भी जुड़ेंगे और उनसे जानेंगे कौन से stocks पर है नज़र और साथ ही ढेरों खबरों वाले stocks हैं जहां पर आपको रखना है फोकस। हमारी रिसर्च टीम तैयार है, वरुण, देवांशी और साथ ही आशीष। वरुण, गुड मॉर्निंग, बताएं आज के अहम ट्रिगर्स और खबरों वाले शेयर्स कौन से हैं?
देखिए, ट्रिगर्स में आज एक नतीजा आने वाला है अंबुजा सीमेंट का, तो वहाँ आपकी नज़र होनी चाहिए। ऑलमोस्ट हम लास्ट लेग में है नतीजों के, खत्म ही होने वाले हैं, लेकिन अंबुजा सीमेंट आने वाला है, पोस्ट मार्केट आएंगे।
फोर्टिस के मामले में सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई है। इसके अलावा इंडसइंड बैंक यहाँ नजर रखिए, क्योंकि प्रमोटर्स की बैंक में 2700 करोड़ के वारंट्स कन्वर्ट करने की आज आखिरी तारीख है, तो इसके चलते ये स्टॉक जो है रडार पे रहेगा। आईडीएफसी बैंक इक्विटी के जरिए ये कंपनी पूंजी जुटाना चाहती है, जिसके लिए आज बोर्ड की बैठक है। पॉलीमेडिकेयर क्यूआईपी के फाइनल भाव और साइज के ऊपर आज यहाँ पे फैसला लिया जाएगा बोर्ड की तरफ से। फ्लोर प्राइस जो है पाँच सौ पचास रुपये आठ पैसे का रखा गया था, अस्सी पैसे का रखा गया था, माफ़ कीजिएगा। अरविंद फैशन राइट इशू के इशू प्राइस और रिकॉर्ड डेट पे बोर्ड की बैठक है। और आज पवन हंस के लिए जो डिसइन्वेस्टमेंट करना है उसके लिए बोली लगाने का आखिरी तारीख है। ओएनजीसी इसमें 49% स्टेक होल्ड करता है, इसके लिए ओएनजीसी को अपने राडार पे रखिएगा। काफ़ी सारे stocks हैं जिनकी एक्स डिविडेंट है। इंटरिम डिविडेंड महानगर गैस का है नौ रुपये प्रति शेयर का, जेबी केमिकल्स साढ़े आठ रुपये प्रति शेयर का इंटरिम डिविडेंड है और क्लेरियंट केमिकल पचास रुपये प्रति शेयर का इंटरिम डिविडेंड है और इनकी आज एक्स डेट है, तो वो एडजस्टमेंट होते हुए आपको दिखेगा इन stocks में। प्राइस बैंड रिवाइज किया गया है Adani total gas, bank of India, bank of Maharashtra का 20 परसेंट से कम करके अब सर्किट फिल्टर जो है वो 10 परसेंट का कर दिया इन काउंटर्स में। न्यूरेका का आईपीओ बंद हो चुका है, करीब 39.93 टाइम्स भरा है ये और रिटेल का हिस्सा जो है 166.65 टाइम्स भरा है। रेलटेल आज इसका आईपीओ बंद होगा और इसका अभी तक अच्छे खासे इसमें भी रिटेल में करीब 10.5 टाइम्स के आसपास रिटेल का भरा है और दूसरे दिन टोटल जो है 6.6 टाइम्स के आईपीओ जो है भर चुका है। भारतीय एयरटेल पे नजर रखिए, कल आपको याद होगा इस कंपनी की बोर्ड की बैठक थी और काफ़ी सारे फैसले यहाँ लिए गए हैं। भारतीय एयरटेल अपनी सब्सिडरी जो है भारतीय टेलीमीडिया, इसमें अपनी हिस्सेदारी बढ़ाने वाली है। वारबर्ग पिंकस से करीब 20 परसेंट के आसपास की हिस्सेदारी ये खरीदेंगे 3126 करोड़ में और करार के तहत वारबर्ग पिंकस को वारंट्स जारी किए जाएंगे, प्रेफरेंशियल शेयर जारी किए जाएंगे, या, याद रखिएगा वहाँ पे। और 600 के भाव पे भारतीय एयरटेल जो है इनको ये जारी करने वाली है, तो अतिरिक्त 1038 करोड़ इनको मिलेंगे। साथ ही साथ और एक डिसीजन लिया गया है, कारोबार की रीऑर्गेनाइजेशन के लिए पैनल का गठन किया गया है। पैनल कारोबार की रीऑर्गेनाइजेशन का आकलन करेगा और आगे इसके ऊपर डिसीजन लिया जाएगा। इंडिया मार्ट इंटरमेश यहाँ पे कल शाम को क्यूआईपी लॉन्च हो चुका है। क्यूआईपी के जरिए करीब 1100 करोड़ के आसपास जुटाने की योजना है। फ्लोर प्राइस जो है नौ हज़ार पैंसठ रुपये का रखा गया है यहाँ पे। इसके अलावा लाइफ इंश्योरेंस कंपनीज पे नज़र रखिए, क्योंकि खबरें ये आ रही है कि अपनी प्रीमियम जो है उसको बढ़ा सकती है कुछ टर्म प्लान्स पे। एक अप्रैल से रेट्स बढ़ाने की संभावनाएं हैं। इसके लिए जितनी लाइफ इंश्योरेंस कंपनीज है उनको आप अपने नज़र पे रखिएगा। और ऑयल एंड गैस क्षेत्र की कंपनी यहाँ पे नज़र रखिएगा, क्योंकि कल काफ़ी सारे बड़े बयान आए हैं कि अगले पाँच साल में ऑयल एंड गैस इंफ्रा पे करीब साढ़े सात लाख करोड़ के आसपास के खर्च की योजना है। पीएम मोदी ने बयान दिया और साथ ही साथ एक बात और कही है कि जो नेचुरल गैस है उसको जीएसटी के अंतर्गत लाने के लिए पूरे तरह से सरकार जो है वो विचार कर रही है। तो ये इसका बड़ा इम्पैक्ट जो है ऑयल एंड गैस क्षेत्र की कंपनियां और उनको रिलेटेड कंपनियां जो कि गैस को as a raw material use करती है वहां पे आपको देखने मिलेगा।
बिल्कुल, तो भरपूर खबरें हैं और इसका आप बड़ा इम्पैक्ट भी आज आते हुए देख सकते हैं। देवांशी, गुड मॉर्निंग, बताएँ और कौन सी खबरें हैं आज?
गुड मॉर्निंग दीपांशु। आज सबसे पहले तो देखिए जो नालको और गेल इन दोनों की जो बायबैक होते हुए दिखेंगे, इसकी फर्दर डिटेल्स आते हुए दिख रही हैं। और नालको जो है उसका बायबैक 25 फरवरी को खुलता हुआ दिखेगा, 10 मार्च तक ये बायबैक खुला हुआ रहेगा, 17 मार्च को सेटलमेंट होता हुआ दिखेगा। जो रिजर्व कैटेगरी है यानी कि जो रिटेल है मैक्सिमम, उसके हर 195 शेयर पर 23 शेयर्स के लिए इंटाइटल्ड होंगे बायबैक में। और साथ ही जो बायबैक की कुल साइज है वो 750 करोड़ के आसपास है। जो बायबैक की प्राइस है 57.5 रुपीज़ प्रति शेयर के भाव पर है। गेल भी आप देखिए 25 फरवरी को खुलता हुआ दिखेगा बायबैक, 10 मार्च को इसका क्लोजिंग है। जो सेटलमेंट किया जाएगा वो 19 मार्च को होता हुआ दिखेगा। और जो इंटाइटलमेंट रेशियो वो 733 शेयर्स पर 71 शेयर्स का बायबैक कंपनी करती हुई दिखेगी। 1046 करोड़ का बायबैक साइज है। वन हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीज़ इसका प्राइस फिलहाल बताया गया है। तो अब देखिए इन दोनों पर आपको नज़र रखनी होगी। एनबीएफसीज और हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज ये दोनों ही आज फोकस में रहेंगी, क्योंकि आरबीआई ने आप देखिए जितने भी डिपॉजिटर्स हैं, निवेशक हैं, उनके इंटरेस्ट में, उनके हित के लिए ये नई गाइडलाइंस यहाँ पे जारी कर दी। एक डायरेक्शन दिया गया है कि उनको कितनी लिक्विडिटी यहाँ पे रखनी है, रिस्क मैनेजमेंट करना काफ़ी अहम होगा। और ये भी बताया गया कि एक सौ करोड़ और उसके ऊपर जो non deposit taking housing finance companies है और साथ ही जितनी भी deposit taking housing finance companies है, इनके लिए जो गाइडलाइंस है वो लागू होती हुई दिखेंगी। इनको लिक्विडिटी रिस्क मैनेजमेंट करना काफ़ी अहम होगा। साथ ही आप देखिए जो लोन टू वैल्यू है, जो शेयरों के बदले लेंडिंग करते हैं, उसमें 50 परसेंट लोन टू वैल्यू बनाए रखना काफ़ी अहम होगा। साथ ही क्लेरियन केमिकल, इस पर भी नजर रखें, कंपनी ने क्लैरिफिकेशन जारी किया है। जो बातें चल रही थी और खबरें चल रही थी कि कंपनी इंडिया ग्लाइकॉल में एक बड़ी हिस्सेदारी खरीद सकती है, इस इन खबरों का कंपनी ने खंडन कर दिया है और कहा है कि इस पर कोई बातचीत नहीं कर रही है कंपनी। सुविन लाइफ साइंसेज और थॉमस कुक ये दोनों भी अपने रडार पर रखिए। ट्वेंटी फरवरी दोनों की बोर्ड की बैठक होने वाली है, जहां पे पूंजी जुटाने पर इस पर फैसला होता हुआ दिखेगा। और आप देखिए सुविन लाइफ साइंसेज इक्विटी या तो वारंट्स के जरिए यहाँ पे पूंजी जुटा सकती है। इसके अलावा बल्क डील्स पर नजर रखें, जहां पे वी गार्ड प्रमोटर ने 40 लाख शेयर्स बेचे हैं टू हंड्रेड एंड ट्वेंटी फाइव रुपीज़ प्रति शेयर के भाव पर। और T C N S clothing, इस पर भी कल एक बड़ी ब्लॉक डील होती हुई दिखी थी। नालंदा इक्विटी फंड ने 43 लाख शेयर्स खरीदे थे और वहीं फिडिलिटी इंटरनेशनल डिस्कवरी फंड और फिडिलिटी इमर्जिंग एशिया ने शेयर्स बेचे हैं।
ओके, तो ढेरों कंपनीज हैं जहां पर नजर रहेगी और कुछ बड़ी बल्क डील्स भी हुई थी जिसकी डिटेल्स आपके सामने हैं। ब्रोकरेजेस का आज क्या कहना है, आइए जानते हैं एफआईआर में। गुड मॉर्निंग आशीष, बताएं आज की रिपोर्ट्स।
गुड मॉर्निंग दीपांशु। आज की सबसे दमदार रिपोर्ट आई है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया पर। मॉर्गन स्टैनली की रिपोर्ट है, जहां पर देखिए काफी ऊंचे लक्ष्य दिए गए हैं। ओवरवेट की रेटिंग के साथ लक्ष्य 525 से बढ़ाकर 600 कर दिया है। इतना ही नहीं, ये मान रहे हैं कि बुल केस में लक्ष्य सात के पार भी हो सकता है। ये कह रहे कि जो इंडस्ट्री में सुधार हो रहा है इन्हें अंडर एस्टिमेट करके नहीं देखना चाहिए। जो बैंक की रिटेल फ्रेंचाइजी है इसमें लगातार सुधार देखने को मिल रहा है। कॉर्पोरेट अर्निंग सुधर रही हैं, इसके चलते भी जो कंपनी की आय है, बैंक की आय है, वो बढ़ती हुई नजर आएगी, जिसके चलते सुपर बुलिश नजर आ रहे हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया पर। इसके अलावा दो दिन से लगातार पॉजिटिव रिपोर्ट आ रही है इंडसइंड बैंक पर। प्रमोटर्स की तरफ से जो वारंट कन्वर्जन होंगे इसे सिटी पॉजिटिव मान रहे हैं, खरीदारी की राय को बरकरार रखे हुए लक्ष्य तेरह सौ का दिया है, एक हज़ार तैंतीस के आसपास की कल की क्लोजिंग है। मॉर्गन स्टैनली के रडार पर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के अलावा दो एनबीएफसी, तीन एनबीएफसीज और हैं। श्रीराम सिटी यूनियन फाइनेंस यहाँ पर ओवरवेट की रेटिंग को बरकरार रखा है, लक्ष्य चौदह सौ अस्सी से बढ़ाकर दो हज़ार एक सौ पचहत्तर कर दिया है, करीब पंद्रह सौ के आसपास की कल की क्लोजिंग है। पीएनबी हाउसिंग लगातार दो दिन से तेजी में ओवरवेट की रेटिंग की बरकरार रखी है, लक्ष्य चार सौ पचानवे से बढ़ाकर छह सौ कर दिया है, चार सौ बत्तीस कल की क्लोजिंग है। एबी कैपिटल यहाँ पर भी ओवरवेट की रेटिंग को बरकरार रखा है, लक्ष्य एक सौ पंद्रह से बढ़ाकर एक सौ तैंतालीस कर दिया है। लुपिन मॉर्गन स्टैनली की रिपोर्ट है, ओवरवेट की रेटिंग को बरकरार रखा है, ग्यारह सौ पैंसठ रुपए के लक्ष्य के लिए मान रहे कि यूएस में एक जो नई दवा इन्होंने लॉन्च की है, इससे आगे जाकर कंपनी को फायदा होगा। बोर्ड बैठक के बाद भारती एयरटेल पर तीन रिपोर्ट्स आई हैं, सीएलएसए खरीदारी की राय को बरकरार रखे हुए सात सौ तीस रुपए के लक्ष्य के लिए मॉर्गन स्टैनली ने सात सौ साठ रुपए का लक्ष्य दिया है। यूबीएस भी खरीदारी की राय देने छह सौ पचपन रुपए के लक्ष्य के लिए। फिलहाल के लिए आखिरी रिपोर्ट है एलएनटी पर जेफरीज की रिपोर्ट है, जहां पर खरीदारी की राय को बरकरार रखा है सत्रह सौ पैंतालीस रुपए के लक्ष्य के लिए, पंद्रह सौ पचास के आसपास की कल की क्लोजिंग है। मान रहे कि ऑर्डर इनफ्लोज में काफी सुधार देखने को मिल रहा है, जिसके चलते यहाँ पर खरीदारी करनी चाहिए।
ओके, तो ये है वो तमाम रिपोर्ट्स जिन पर आज रहेगा एक्शन। चलिए आगे बढ़ाते हैं एक्शन को और वक्त है अब पिक ऑफ द डे का। और चूंकि आज मैं दिल्ली स्टूडियो में हूं तो पूरे बायस के साथ, पक्षपातपूर्ण रवैये के साथ मैं दिल्ली वालों के साथ ही शुरुआत करूंगा, क्योंकि स्पेशली दिल्ली स्टूडियो से शो करने की वजह से मेरे साथ मिलने के लिए कुणाल जी और राकेश जी स्टूडियो में आए हैं। तो आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत। कितने लंबे समय बाद?
अनिल जी दो साल तो हो गए मुझे लगता है।
दो साल बाद?
जी, इसी जगह पर, इसी
नहीं अनिल जी स्टूडियो में।
हाँ, स्टूडियो में, स्टूडियो हाँ, दो साल पहले।
जगह पर, इसी समय। अनिल जी देखिए एक गाना याद आ रहा है मुझे,
गाएंगे या खाली सुन, मतलब हाँ, तो शब्द से तो सुनाई दीजिए, बताइए क्या बात है, वाह मजा आ गया।
नहीं नहीं <laughs> कि बॉम्बे से आया मेरा दोस्त, दोस्त को सलाम करो, रात को खाओ पियो दिन में आराम करो।
तो
लेकिन अनिल जी आपके साथ आराम मुमकिन नहीं है।
आराम तो पॉसिबल ही नहीं है, आम, काम में ही आराम है अपने लिए। तो चलिए बढ़िया है। तो कुणाल जी और राकेश जी दोनों हमारे साथ हैं, शुरुआत आप ही के साथ करते हैं। चूंकि मैं फिर बता दूं आपको, चूंकि मैं तो पहले से आ गया था स्टूडियो में साढ़े सात बजे, और राकेश जी से पहले कुणाल जी आए हमेशा की तरह। <laughs> तो राकेश जी शुरुआत आप ही कीजिए।
देखिए, मेरा Anil ji pick of the day है NALCO, national aluminium pick of the day है। इस पर खरीदारी की राय है forty eight and half, forty eight 8.50 का स्टॉप लॉस है, 54 के टारगेट के लिए नेशनल एल्यूमिनियम पे खरीदारी की राय है।
ओके, फिफ्टी फोर का टारगेट, राइट?
54 का टारगेट।
ओके, तो नेल्को में करें खरीदारी, ये है राय राकेश जी की तरफ से। और कुणाल जी आपकी पिक?
अनिल जी मेरी खरीदारी की राय है सरकारी बैंक, बैंक ऑफ बड़ौदा में। और अनिल जी सरकारी बैंकों की तेजी लगातार कायम है। बैंक ऑफ बड़ौदा पर भी कल मैंने और राकेश जी ने खरीदारी की राय दी थी, पीएनबी पर भी दी थी और कैनरा बैंक पर भी दी थी।
हम्म
लेकिन बैंक ऑफ बड़ौदा का चार्ट बहुत अच्छा है, कल बहुत शानदार क्लोज आया, तो इस पर खरीदारी करके चले। बयासी रुपए पर रिवाइज स्टॉप लॉस रखें। 88 और 92 ये दो टारगेट्स हैं जिनके लिए बैंक ऑफ बड़ौदा में खरीदारी की राय।
ओके, नेल्को खरीदें, बैंक ऑफ बड़ौदा खरीदें, ये है राय हमारे दिल्ली के दोनों एक्सपर्ट्स की तरफ से। वागले साहब गुड मॉर्निंग, बताएँ सर आपका pick of the day.
Anil ji good morning, Deepanshu good morning. मेरा pick of the day Hindustan petroleum है, एचपीसीएल 234 का बंद है, 230 का मेरा स्टॉप लॉस होगा और मुझे लगता है आज के दिन में ही दो सौ टू फोर्टी फोर आना चाहिए।
ओके, 244 तक आज ही जाने की तैयारी एचपीसीएल की, वागले साहब की ये है पिक आपके लिए एचपीसीएल। तो आइए अगला स्टॉक ले लेते हैं राजेश पालविया साहब से। पालविया साहब बताएँ सर आपने कौन सा स्टॉक चुना है आज? Good morning.
Good morning Anil ji, good morning Deepanshu ji, good morning everyone. Anil ji मेरा स्टॉक भी हिंद पेट्रो ही है। आ, मुझे भी लगता है ये स्टॉक में जिस तरीके से कल ब्रेकआउट हुआ है, आ, ये स्टॉक 243, 245 की तरफ मूव करते हुए दिखना चाहिए। 229 के स्टॉप लॉस से एचपीसीएल बाय करने की सलाह रहेगी।
ओके, स्टॉप लॉस टारगेट भी कमोबेश वही है जो वागले साहब के। तो वागले साहब और राजेश जी दोनों को पसंद है एचपीसीएल। किरण जी आपको क्या पसंद है? Good morning.
Anil ji coincidence है, एचपीसीएल ही मेरा भी पिक है और जिस तरीके से इसने ब्रेकआउट दिया है, बहुत शानदार ब्रेकआउट है। आपका स्टॉप लॉस 228 का रखना चाहिए, 245, 250 के पहले टारगेट्स पर। इधर अगर इन लेवल्स के आसपास की क्लोजिंग मिलती है आज, तो मेरा मानना है कि ये 300 की तैयारी हो रही है, तो पोजिशनली भी रख सकते हैं इसके लिए।
ओके, पोजिशनली भी रख सकते हैं और एचपीसीएल में खरीदारी करने की राय किरण जी की तरफ से भी है और वागले साहब की तरफ से भी, पालविया जी की तरफ से भी और विशेष टिप्पणी राकेश जी की भी। राकेश जी एचपीसीएल में क्या?
अनिल जी मेरा अनिल जी सवाल है।
हाँ हाँ
अनिल देखिए एचपीसीएल की मार्केट कैप है 35,000 करोड़ की, तीन क्वार्टर्स के नतीजे आ चुके हैं और नेट प्रॉफिट इनका आया है साढ़े सात हजार करोड़ का तीन प्रॉफिट तीन क्वार्टर का।
ठीक है,
तो चौथे क्वार्टर में अनिल जी आप देखें मतलब कि पूरे साल का दस हजार करोड़ का प्रॉफिट आ जाएगा।
पच्चीस परसेंट और पैंतीस हजार करोड़ का मार्केट कैप।
और हम माना कि अनिल जी आगे चल के प्रॉफिटेबिलिटी मेंटेन नहीं होगी क्योंकि इन्वेंट्री गेन्स भी हैं, बट मैं जानना चाहता हूं अनिल जी जिस वैल्यूएशन पे एचपीसीएल चल रहा है क्या ये स्टॉक दो साल में डबल हो सकता है?
हम्म हंड्रेड परसेंट बिल्कुल हो सकता है। और अभी तो आप देखिए बीपीसीएल, बीपीसीएल जब डाइवेस्टमेंट होगा तो लोगों को लगता है कि बीपीसीएल डाइवेस्टमेंट क्या भाव में होगा, उस हिसाब से क्या प्राइस होना चाहिए। जो लोग इस एंगल से देख रहे हैं वो गलत कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि डाइवेस्ट होने के बाद ये सरकारी कंपनी थोड़ी रहेगी। जो भी खरीदे इसे, कोई बड़ा प्लेयर आके खरीदेगा तो फिर तो ये प्राइवेट कंपनी होगी और फिर वो बड़े प्लेयर वाली कंपनी, जैसे यूनाइटेड स्पिरिट्स डीआईजीओ हो गया, मैकडोवेल आपका, आप ही का, हाँ हाँ तो, तो री रेटिंग कैसे होती है?
यहाँ जैसे अनिल जी टोटल के आने के बाद अदानी टोटल गैस हो गया।
हाँ, अदानी टोटल, एग्जैक्टली। तो वही वाला मामला इन सारी कंपनियों का होगा। और जाहिर सी बात है कि फिर बीपीसीएल और एचपीसीएल के बीच में जो वैल्यूएशन गैप है वो तो कहीं ना कहीं जाकर कम होना ही होना है। तो ये बिल्कुल आप जो कह रहे हैं कि डबल होने की क्षमता रखता है, हंड्रेड परसेंट रखता है। अब वो साल दो लगे, एक लगे, तीन लगे, ये कहना थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन डबल होने की ताकत है, इसमें कोई डाउट नहीं है। आइए picks of the day Sethi साहब से। सेठी साहब good morning,
Good morning Anil ji, good morning Deepanshu.
Morning.
Hello.
बताएं सर।
हाँ बिल्कुल अनिल जी, जो आज की मेरी देखिए बाजार में तो बिल्कुल दमदार तेजी का माहौल है। कल इंटरनेशनल क्यूज भी पॉजिटिव है और फिर कल हमने एक अच्छी खासी गिरावट बाजार में देखी। उसके बाद मुझे लगता है आज बाजार में एक अच्छी तेजी होनी चाहिए। हालांकि चूंकि वीकली एक्सपायरी का दिन है तो थोड़ा वोलेटाइल रह सकता है बाजार, बट खरीदारी करने की सलाह है। और जो मेरे पिक ऑफ द डे के तौर पे जो आज पिक किया स्टॉक वो है सीमेंस, जो कि कल 1870 के आसपास बंद हुआ है। मुझे लगता है ये स्टॉक भी बहुत अच्छा कर सकता है आज, बिकॉज एक तो देखिए बजट में जो केपेक्स पे, इंफ्रा पे जो सरकार का फोकस रहा है उसका फायदा सीमेंस, कमिंस इस तरह की कंपनी को देखने को मिला है। और जो कल पीएलआई स्कीम को जो एक्सटेंड किया सरकार ने टेलीकॉम इक्विपमेंट्स पे, टेलीकॉम कंपोनेंट्स पे, सीमेंस का भी एक अच्छा खासा exposure telecom components, router, switches इसमें है। तो मुझे लगता है इस स्टॉक पे अच्छा एक आज उछाल देखने को मिल सकता है। तो मेरा आज का इसमें टारगेट रहेगा 1920 रुपए का, स्टॉप लॉस रखना 1855 का। इसके अलावा चार स्टॉक और एफ एंड ओ स्पेस से आइडेंटिफाई करे हैं। दूसरा स्टॉक रहेगा मैरिको, जो कि कल एक अच्छे मोमेंटम में था। कंपनी ने डिविडेंड के डिक्लेरेशन के लिए एक बोर्ड मीटिंग का अनाउंसमेंट किया है और वैसे भी स्टॉक का अच्छा है एफएमसीजी स्पेस से, मुझे लगता है इस स्टॉक को 416 के लेवल्स पे खरीदा जाना चाहिए। फिर तीसरा स्टॉक है भारत इलेक्ट्रॉनिक्स, ये भी कल बहुत अच्छा परफॉर्म किया और मुझे लगता है जिस तरह से ये जो वापस से पीएलआई का कुछ ना कुछ फायदा बीईएल जैसी कंपनी जो कि काफी मतलब फ्लेक्सिबल मैन्युफैक्चरिंग करती है, ये हो सकता है टेलीकॉम इक्विपमेंट्स में भी आ जाए। जैसे जब वेंटिलेटर्स की क्राइसिस थी तो ये वेंटिलेटर्स बनाने लग गई थी। मुझे लगता है डिफेंस का प्ले तो है ही है, इसके अलावा ये जो कल जो बढ़ावा दिया है उसका भी फायदा बीईएल को भी हो सकता है। फिर फोर्थ स्टॉक रहेगा गेल का। अनिल जी, कल प्रधानमंत्री जी ने जो गैस सेक्टर के लिए बड़े निवेश की बात करी, फिर जो जीएसटी में लाने का गैस सेक्टर को, गैसेस को जीएसटी के दायरे में लाने की बात करी, उसका फायदा पूरे ऑयल एंड गैस सेक्टर में आज देखने को मिलेगा। और गेल के, गेल का एक बाईबैक भी शुरू हो रहा है शायद 150 रुपए के प्राइस पे। ये कल एक सौ चौंतीस पैंतीस रुपए पे बंद हुआ है, इस पे खरीदारी करने की सलाह है। और फाइनली बैंकिंग स्पेस से पब्लिक सेक्टर बैंक्स तो आपने एसबीआई दे दिया, राकेश जी ने बैंक ऑफ बड़ौदा दे दिया जो कि पसंदीदा stocks है। मैं आज प्राइवेट सेक्टर बैंकिंग स्पेस से एक्सिस बैंक रिकमेंड करना चाहूंगा जो कि कल 779 पे बंद हुआ है, इसमें भी आज तेजी करने की सलाह है।
ओके, तो लंबी लिस्ट है सेठी साहब की और सीमेंस सबसे बेहतरीन स्टॉक उनकी पसंद का, जहां पर आपको 1855 का स्टॉप लॉस रखना है 1920 के टारगेट के लिए। लेकिन उसके अलावा मैरिको, बीईएल, गेल, एक्सिस बैंक, ये चार स्टॉक और हैं जो सेठी साहब की लिस्ट में। सुमित जी भी हमारे साथ तैयार है। सुमित जी गुड मॉर्निंग, बताएं सर कौन सा शेयर आपने चुना है आज?
Good morning Anil ji. Anil ji, आज का जो स्टॉक मेरे को अच्छा लग रहा है चार्ट्स के ऊपर वो है कमिंस इंडिया। कमिंस के अंदर मेरे को ऐसा लग रहा है कि यहाँ से एक अच्छा अपसाइड मूव देखने को मिलना चाहिए। कल स्टॉक के अंदर लोअर लेवल से एक मूव डेवलप हुआ है जिसके अंदर लास्ट दो तीन दिनों के हाई ब्रेक हुए हैं, तो कमिंस के अंदर यहाँ से ऊपर का मूव देखने को मिलना चाहिए। 790 के आसपास स्टॉक के अंदर खरीदारी करके चलने का सलाह रहेगा। नीचे में सात सौ पैंसठ का इसके अंदर स्टॉप लॉस लगाना है। ऊपर में मेरे को लग रहा है कि आठ सौ बीस रुपए से लेकर आठ सौ तीस रुपए तक का मूव कमिंस के अंदर देखने को मिल सकता है। तो कमिंस के अंदर लॉन्ग पोजीशन इनिशिएट करें पिक ऑफ द डे के तौर पे, यहाँ से एक अच्छा अपसाइड मूव देखने को मिलना चाहिए।
कमिंस पर रखें नज़र, सीमेंस पर रखें नज़र, ये दोनों stocks आपको बढ़िया तेज़ी दिखा सकते हैं। Capital goods space, infra space, यहाँ पर तेज़ी बन सकती है और पीएसयू बैंक्स तो हैं ही फ्लेवर में, साथ ही ऑयल मार्केटिंग कंपनीज और oil and gas related sectors, ये भी आज खबरों के दम पर एक्शन आपको दिखा सकते हैं। तो ढेरों स्पेसेस हैं जो आज आपको एक्शन दिखाएंगी। आ, कुछ और स्पेसेस जहां पर नजर डालें। सेठी साहब, भारती एयरटेल पर क्या राय देंगे? कल इनकी जो बोर्ड बैठक थी कंपनी के फ्यूचर प्लान्स और थोड़े रीऑर्गेनाइजेशन को लेकर, टेलीमीडिया में अब अपनी हिस्सेदारी बढ़ा रही है, वॉरबर्ग पिंकस से 20 परसेंट की हिस्सेदारी ये खरीदेंगे और साथ ही डिजिटल कारोबार, नॉन टेलीकॉम कारोबार को बढ़ाने पर इनका फोकस रहेगा। कैसे देखें, क्योंकि ये स्टॉक एक रेंज में ही अटका हुआ है, ना ऊपर जा रहा है ना नीचे जा रहा है, पर इन खबरों का क्या इंपैक्ट हो सकता है सर?
हाँ बिल्कुल दीपांशु, देखिए स्टॉक तो अच्छे खासे पॉजिटिव और बुलिश मोमेंटम में है और ये जो कल के लेवल्स है ये भी बिल्कुल खरीदारी करने के लेवल्स है। अगर आपका एक तीन से छह महीने का नजरिया है तो भारती एयरटेल पे मैं बुलिश हूँ। और ये जो कल भी जो डील हुई है I would treat it as positive for Bharti Airtel. एक तो डीटीएच कारोबार को कंसोलिडेट किया है, फिर अपफ्रंट जो फंड्स का इन्फ्यूजन नहीं करके प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट के जरिए ये किया है, तो वो भी मेरे ख्याल में पॉजिटिवली देखा जाना चाहिए। और ये कहीं ना कहीं दर्शाता है कि ये जो कंपनी है ये डीटीएच के कारोबार में भी एक कंसोलिडेशन करके एक एग्रेसिवली एक्सपैंड करने जा रही है और इसका एक अ, मुझे लगता है पॉजिटिव इंपैक्ट आपकी ग्रुप कंपनी डिश टीवी पे भी आज देखा जाना चाहिए। तो I would recommend positive view on both these stocks.
Okay, तो नजर रखें, एक्शन भरपूर हो सकता है। भारती एयरटेल एक और खबर आई है काउंटर के लिए। इंडिया मार्ट इंटरमेश, सुमित जी जरा इसका चार्ट देखकर बताएं। कल शाम इन्होंने क्यूआईपी लॉन्च किया है 1100 करोड़ रुपए जुटाने का। जो क्यूआईपी का भाव है वो नौ हज़ार पैंसठ है, यानी कि करंट मार्केट प्राइस से देखें तो 6 परसेंट के प्रीमियम पर है ये जो फ्लोर प्राइस है। 22 फरवरी को फाइनल साइज और इशू प्राइस आएगा। पर चार्ट्स क्या कह रही है इंडिया मार्ट? कल तीन साढ़े तीन परसेंट गिरकर बंद हुआ था।
ओवरऑल चार्ट्स मजबूत है स्टॉक के, 8300, 8350 स्टॉक का नीचे पे सपोर्ट बन रहा है, तो ये सपोर्ट लेवल जब तक नहीं टूटेंगे तब तक पोजीशंस को होल्ड करके चलना है। और इंडिया मार्ट के अंदर स्टॉक में ऊपर में जैसे ही एक बार 9000 का लेवल ब्रेक होगा तो उसके बाद स्टॉक में बहुत अच्छा और बड़ा अपसाइड मूव देखने को मिल सकता है, यानी कि यहाँ से ऊपर का मूव देखने को मिलना चाहिए। 8800 9000 तक के इमीडिएट टारगेट बनेंगे। 8350 का नीचे में सपोर्ट है तो वो स्टॉप लॉस होगा, 9000 तक के इमीडिएट टारगेट, और वो लेवल ब्रेक होता है और उसके ऊपर क्लोजिंग देखने को मिलती है तो फिर ये मूव एक्सटेंड होगा और ऊपर में और अच्छा मूव इंडिया मार्ट में फिर देखने को मिलेगा। पोजीशंस होल्ड करके चलने का सलाह रहेगा।
बिल्कुल, और इंडिया मार्ट ये वो स्टॉक है जो कुणाल जी राकेश जी ने कई बार दस की कमाई में भी और अदरवाइज भी बहुत बार रिकमेंड किया। मेरे ख्याल से तो वो तो तीन चार हज़ार रुपये से आप रिकमेंड कर रहे अट्ठाईस सौ पे
अनिल जी अट्ठाईस सौ रुपये भाव था, अट्ठाईस सौ रुपये, ऑलमोस्ट चार गुना हो गया नहीं।
दस हज़ार?
और अनिल जी उस समय हमने ये भी कहा था ये अली बाबा होगा इंडिया का अनिल जी,
हाँ मुझे याद है बिल्कुल, इसीलिए याद रह गया मुझे। को, को, कुछ कुछ आप चीज़ें ऐसी बोल देते हो तो उससे ध्यान रह जाता, फिर वो मेमोरी में फिट हो जाता है।
बिना चोर वाला अनिल, अली बाबा अनिल जी।
हाँ गजब है। अब क्या है सर, साढ़े आठ हज़ार मेरे ख्याल से दस हज़ार के आसपास पहुंचा था ये।
हाँ, नौ हज़ार नौ सौ पचास।
सेम वैसे जैसे वो निन्यानवे हज़ार पे पहुंच के एम आर एफ रुक गया <laughs> सौ के फेर, निन्यानवे के फेर में। क्या यहाँ से भी मजबूत है?
अनिल जी अभी भी मजबूत है, करेक्शन ज़रूर आया है और मुझे लगता है अनिल जी कि ये आठ हज़ार के नीचे नहीं जाना चाहिए, आठ हज़ार पर सपोर्ट है, तो अगर थोड़ी सी गिरावट आए और थोड़ी सी हिम्मत कोई कर पाए तो आठ हज़ार के आसपास इसको बाय करना चाहिए।
हम्म हम्म ओके, अभी भी खरीदा जाए, यहाँ से भी और मजबूती रह सकती है। बढ़िया, चलो एक स्टॉक है जिस पर राय ली जाए सुमित जी से, जो कि ये बैन में आया है वायदा कारोबार के, और वो है पीएनबी, जिनकी पोजीशन है तेजी या मंदी की, उनके लिए स्टॉप लॉसेस क्या है और क्या ट्रेड लेना चाहिए पीएनबी में? सुमित जी।
अनिल जी, पीएनबी में जो ऊपर में हर्डल है वो बयालीस रुपए पचास पैसे का है और बयालीस रुपए पचास पैसे में यहाँ पे मल्टीपल रेजिस्टेंस देखने को मिल रहे हैं और कल कल का हाई भी ऑलमोस्ट वहीं पर था। तो कहने का मतलब ये है कि बयालीस पचास का लेवल जब भी एक बार ऊपर में तोड़ेगा तब इसमें फ्रेश मोमेंटम बिल्डअप होगा। अब जब तक बयालीस पचास का लेवल ऊपर में नहीं तोड़ता तब तक एक बार पोजीशंस होल्ड कर सकते हैं क्योंकि स्ट्रक्चर बढ़िया है। नीचे में जो इसका स्टॉप लॉस बन रहा है वो है thirty nine rupees, thirty nine rupees fifty पैसे के आसपास का। तो ये स्टॉप लॉस लगा के पोजीशंस होल्ड करें। बयालीस पचास का लेवल टूटा तो उसके बाद और एक बड़ा अपसाइड मूव देखने को मिलेगा और नीचे में सपोर्ट टूटा तो ही प्रॉफिट बुकिंग आएगी, नहीं तो ये रेंज में घूम सकता है।
ओके, तो एक रेंज में ही रह सकता है। अब पर पीएनबी पर नजर रखें, पीएसयू बैंक्स और स्पेशली उसमें SBI, PNB, bank of Baroda frontline से एक्शन में रहे, पर सारे के सारे पीएसयू बैंक्स आपको तेजी में ही दिखे हैं। सेठी साहब, लाइफ इंश्योरेंस कंपनीज पर राय दें। आज एक खबर आई है कि जो री इंश्योरर्स हैं, स्पेशली जीआईसी आरई, इन्होंने अपने टर्म कवर के लिए जो अंडरराइटिंग करते हैं उसके रेट्स बढ़ा दिए हैं, तो आने वाले समय में लाइफ इंश्योरेंस कंपनीज को भी अपने टर्म प्लान्स के प्रीमियम में बढ़त करनी पड़ेगी। आ, कैसे देखें इस खबर का इंपैक्ट? कुछ सिग्निफिकेंट इंपैक्ट देखते हैं या फिर ये रेगुलर कोर्स ऑफ थिंग्स ही है?
नहीं, देखिए दीपांशु, खबर तो पॉजिटिव है लाइफ इंश्योरेंस कंपनीज के लिए भी, और वैसे भी ये पसंदीदा सेक्टर रहा। और यहाँ से जो दो, तीनों लिस्टेड स्पेस में जो कंपनियाँ हैं, H D F C life insurance, S B I life insurance, I C I C I Pru life, तीनों में ही बहुत निचले लेवल से कई बार खरीदारी करने की सलाह दी हुई है। और इन लेवल्स पे भी मुझे लगता है जिनका साल दो साल का व्यू है, डेफिनेटली इस सेक्टर में इन्वेस्टेड रहना चाहिए। अभी करंट लेवल्स पे भी इन्वेस्ट करना चाहिए और हर गिरावट में, अ, मौका का फायदा उठाते हुए इसमें बाइंग करनी चाहिए। ये जो सेक्टर है highly highly under penetrated sector है और इसमें बहुत ही दमखम है, तो आने वाले, अ, साल दो साल के लिए इस पूरे सेक्टर में निवेश करने की सलाह रहेगी।
ओके, तो पूरे सेक्टर में निवेश कर सकते हैं, नजर रखिए इन काउंटर्स पर। लाइफ इंश्योरेंस कंपनीज आज शायद खबरों के दम पर थोड़ा एक्शन आपको दिखा सकती हैं। नालको, पालविया साहब जरा इसकी चार्ट के बारे में बताएँ, इनकी जो बायबैक डिटेल्स हैं वो सामने, सामने आ गई हैं, डेट्स कब खुल रही हैं, 25 फरवरी को से 10 मार्च तक खुला रहेगा ये बायबैक, तो वहां पर नजर रखनी पड़ेगी। कल हमने देखा कि स्पेशली सेकेंड हाफ में थोड़े मेटल stocks में फिर से एक्शन बनते हुए दिख रहा था। नालको पर क्या राय देंगे सर?
तो दीपांशु जी देखिए, स्ट्रक्चर तो पॉजिटिव और स्टॉक में अगर हम डेली सेटअप देखें तो stock higher top higher bottom formation बना रहा है और जिस तरीके से इसके वीकली और मंथली सेटअप भी देखें तो स्टॉक में जो एक रिवर्सल लोअर साइड से बेस बनाने के बाद दिखा, ये दिखाता है कि स्टॉक में यहाँ से अभी भी पोटेंशियल है और यहाँ से 60-65 तक के टारगेट पोजिशनल बेसिस पे आते हुए दिखना चाहिए। हालांकि स्टॉक अभी ये पचास रुपए पचास पैसे इक्यावन रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा है, ये एक थोड़ा सा रेजिस्टेंस जोन है मंथली सेटअप के हिसाब से। मेरे हिसाब से 51-52 का रेंज जैसे ही क्रॉस करेगा तो स्टॉक में फिर एक नया फ्रेश रिन्यूड बाइंग एक्शन देखने को मिलेगा और इसमें 56 से 58 तक के टारगेट शॉर्ट टर्म में देखने को मिलेंगे। मेरे हिसाब से जिसकी भी पोजीशन है होल्ड रखे, करंट लेवल से trailing stop loss higher side पे लेके आ जाए 47 के आसपास, टारगेट अभी भी लगते हैं इसके पोजिशनल आना चाहिए 60-65 के।
ओके, तो ये है आपके लिए नेल्को पर आए, और नेल्को तो वैसे भी आज बंसल जी ने भी अपनी पिक ऑफ द डे के तौर पर दिया ही है चौवन रुपए के टारगेट के साथ। फोर्टिस, कुणाल जी जरा इसके चार्ट देखिए, कल आपने मेरे ख्याल से स्पेशल पिक के तौर पर कल दिया था
अनिल जी कल हमारी दस की कमाई का स्टॉक था फोर्टिस जी।
दस की कमाई, हाँ दस की कमाई। तो फोर्टिस हेल्थ केयर ये है वो स्टॉक जिसमें आज सुप्रीम कोर्ट का फैसला आने वाला है, ये फाइनल हो गया, कल बता दिया कि भाई आज फैसला आ जाएगा। जो भी अब इसमें बैंक्स और दूसरे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को जो शेयर प्लेस किए हैं उन्हें बेच सकते हैं, नहीं बेच सकते हैं, क्या कर सकते हैं, जो भी है फाइनल हो जाएगा आज। तो अब ये बताओ कि फैसला फेवरेबल आया तो क्या, नहीं फेवरेबल आया तो क्या, स्टॉप लॉसेस कहाँ रखने, क्या करना है?
अनिल जी देखिए, ये स्टॉक जो है इसको अक्यूमुलेट करना चाहिए मध्यम से लंबी अवधि के लिए। तो शॉर्ट टर्म में जरूर अनिल जी अगर मान लीजिए फैसला एडवर्स आता है तो आपको कुछ करेक्शन देखने को मिल सकता है और उस करेक्शन में हो सकता है 150 के लेवल्स भी देखने को मिल जाएं। और जब हमने कल खरीदारी की राय दी थी तभी भी कहा था कि डिप्स में बाय करें, 150 के आसपास इसको अक्यूमुलेट करना चाहिए। तो मान लीजिए आज इस फैसले के चलते गिरावट आए तो, तो आपको एक बहुत ही बेहतरीन खरीदारी का मौका मिलेगा। और अगर ये स्टॉक 170 को पार करके तेजी दिखाने लगता है तभी भी बाय करना चाहिए। Medium to long term view रखें, स्टॉक 250 तक जाए।
ओके, ढाई सौ तक जाएगा ये स्टॉक, आराम से होल्ड रखें, स्टॉप लॉस सूटेबल लगा कर रखें। बाय द वे तीन स्टॉक ऐसे हैं जिनके प्राइस बैंड कम हो गए 20 परसेंट से 10 परसेंट। अदानी टोटल गैस जिसका जिक्र अभी बंसल जी आप कर रहे थे, बैंक ऑफ इंडिया और बैंक ऑफ महाराष्ट्र के भी सर्किट लिमिट 10-10 परसेंट के हो गए। दो दिन 20 परसेंट लगने के बाद इनकी सर्किट लिमिट भी कम हो गई है। पालविया साहब, जरा अंबुजा सीमेंट इस पर अपनी राय दीजिए। नतीजों से पहले कोई खरीदारी या बिकवाली करने का ट्रेड बनता है? आज बाजार बंद होने के बाद नतीजे आने की संभावना है।
हाँ अनिल जी, सेटअप तो पॉजिटिव है अंबुजा सीमेंट का, इवन पूरे सीमेंट स्पेस में एक अच्छी बाइंग इंटरेस्ट बना हुआ। और अंबुजा के सेटअप के हिसाब से हम बात करें तो इसमें जो 280 का लेवल है काफी इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा रिजल्ट के बाद भी और आज के सेशन के लिए भी। अगर ये 280 के ऊपर कंटिन्यू रहता है तो मुझे लगता है कि इसमें मोमेंटम हायर साइड का ही देखने को मिलेगा, जो कि इसको फिर 298, 304 की तरफ लेके जाएगा। तो पोजीशन रखना चाहिए। आ, जिन्हें स्टॉप लॉस ट्रेल करना है तो वो 280 के आसपास रखे, ड्यूरिंग द डे भी कोई डिप मिलती है इसके आसपास तो बाइंग करें, क्योंकि ओवरऑल सेटअप पॉजिटिव है। डेटा के हिसाब से भी लगता है कि ये स्टॉक में हायर साइड का मूव बनते हुए दिखना चाहिए। 304 तक के टारगेट भी इसमें आते हुए दिख सकते हैं।
ओके, तो ये है आपके लिए राय इस वक्त अंबुजा सीमेंट पर। पोली मेडिक्योर, जरा सेठी साहब इस स्टॉक पर अपनी राय दीजिए। आज बोर्ड बैठक है, इसमें क्यूआईपी लॉन्च करने पर विचार किया जाएगा, उसकी साइज और प्राइस पर भी विचार होगा। पोली मेडिक्योर स्टॉक है आपके रडार पर सर?
देखिए, वैसे तो इस स्टॉक को ट्रैक करते हैं, ये जो मेडिकल इक्विपमेंट, मेडिकल डिवाइसेस बनाने वाली एक दिग्गज कंपनी है। स्टॉक बहुत ही अच्छा है और फंडामेंटल्स अच्छे हैं। हालाँकि आज के लिए तो अब इंतजार करना पड़ेगा, चूँकि आज ही बोर्ड मीटिंग है कि क्यूआईपी किस भाव में आएगा, तो उसको देखने के बाद ही कॉल लेना पड़ेगा। बट लॉन्ग टर्म के लिहाज से जिन्होंने लिया हुआ उनको तो बने ही रहने की सलाह रहेगी।
ओके, लॉन्ग टर्म के लिहाज से लिया है तो बने रहें, चिंता न करें। इंडसइंड बैंक, ये एक और स्टॉक है। वागले साहब जरा इस पर राय दीजिए। आज प्रमोटर्स के द्वारा वारंट कन्वर्जन करने की आखिरी तारीख है, जो करना है आज करना है, पूरी संभावना है कि वो करेंगे ही। चार्ट में मजबूत है
अनिल जी, चार्ट्स पे मजबूत है। पिछले कुछ दिनों से बैंकिंग स्पेस जिस तरह से चल रहा है, इंडसइंड बैंक एक रेंज में चल रहा है। अगर ये trading के हिसाब से 1100 के ऊपर एक ब्रेकआउट माना जाएगा, फिलहाल 1033 है तो 1000 1100 ये रेंज है, बट वीकनेस नहीं है, मतलब ब्रेकडाउन के कोई संकेत नहीं है।
ओके, ब्रेकडाउन के फिलहाल कोई संकेत है नहीं, है नहीं, मजबूत है। लेकिन एक और मजबूत स्टॉक जिसका जिक्र और सुमित जी की याद ना आए, ऐसा तो हो नहीं सकता, आईडीएफसी फर्स्ट बैंक। लगातार सुमित जी कई बार निचले स्तरों से रिकमेंड करते आए हैं। सुमित जी आज बोर्ड बैठक है इनकी और उसमें इक्विटी के जरिए पूंजी जुटाने पर विचार किया जाएगा, बोर्ड में फैसला लिया जाएगा कितनी जुटाई जाए, कैसे जुटाई जाए। उससे पहले आपको खरीदना है?
बिल्कुल अनिल जी, ये स्टॉक में अगर आप जब भी डिप आता है इसमें खरीदना है। हम नीचे में बीस रुपए पच्चीस रुपए के लेवल से कंटिन्यूसली स्टॉक को रिकमेंड कर रहे हैं और अभी पचास पचपन के आसपास ये ट्रेड करना चालू कर चुका है। तो ये पचास के ऊपर सस्टेन करने का मतलब हो जाता है कि स्टॉक के अंदर यहाँ से ऊपर का मूव और देखने को मिलेगा। मार्केट्स में वॉलेटिलिटी के चलते प्रॉफिट बुकिंग जरूर आएगी, बट उन डिप्स में स्टॉक में खरीदारी करना है। स्टॉक का जो ऊपर में टारगेट बनेगा, आ, कल का जो क्लोजिंग है छप्पन रुपए चालीस पैसे है, तो ये स्टॉक का जो ऊपर में सत्तावन रुपए पचास पैसे फिफ्टी सेवन फिफ्टी का लेवल टूटने के बाद स्टॉक में फ्रेश मोमेंटम बिल्डअप होगा, जिसमें पहला टारगेट बनेगा बासठ का और दूसरा टारगेट बनेगा सत्तर का। सत्तावन पचास के ऊपर क्लोजिंग मिलने पे बासठ से सत्तर रुपए तक के लेवल जल्दी ही शॉर्ट टू मीडियम टर्म में आईडीएफसी फर्स्ट बैंक में देखने को मिलेंगे। तो डिप्स में खरीदारी करनी है।
ओके, एक और इंटरेस्टिंग खबर आई है सेठी साहब, इस पर अपनी राय दीजिए कि कल प्रधानमंत्री जी ने कहा कि सरकार नेचुरल गैस को जीएसटी के दायरे में लाने के लिए प्रतिबद्ध है और इस पर काम चल रहा है, आगे पीछे ये होना निश्चित है। बताएं सर, कोई स्टॉक आपको पसंद हो गैस स्पेस में?
बिल्कुल अनिल, अभी जब मैं अपनी पिक्स दे रहा था तो मैंने गेल वहां पे रिकमेंड करा और जिसका मैंने कारण बताते समय यही बताया कि जो प्रधानमंत्री जी ने कल जो गैस को एक बूस्ट करने के लिए गैस के कंजम्पशन को जो अनाउंसमेंट्स करें या फिर जीएसटी के दायरे में लाएंगे तो उसका एक फायदा मिलेगा। तो गेल तो पसंदीदा पिक है ही है। इसके अलावा मुझे लगता है पेट्रोनेट एलएनजी भी आज अच्छा करना चाहिए और बाकी भी जो ये जो गैस में जो और कंपनियां हैं जैसे गुजरात गैस है, एमजीएल, आईजीएल, फिर आपके अडानी टोटल ग्रीन, ये तो रुक ही नहीं रहा है। मुझे लगता है इन सब stocks में आज एक अच्छी तेजी होनी चाहिए। तो सभी stocks में आज जिन्होंने लिया हुआ उनको तो बने रहने की सलाह है, बाकी अगर गैप से खुलते हैं तो फिर थोड़ा इंतजार करें, बट खरीदारी करनी चाहिए इन सब stocks में।
ओके, तो नजर रखिए gas space, oil and gas space आज एक्शन में रह सकती है, साथ ही बैंक्स पर तो एक्शन दमदार है ही, और भी कई सारे स्पेसेस हैं जहां पर आपको रखनी है नजर।